हेलो दोस्तों मैं हूँ सना खान विल्कम है आपको मेरे चैनल सना अरुवेदा पर मैं फिर हाजिर हूँ आपके सामने एको नियो वीडियो लेकर तो दोस्तों आज मैं बात करने वाली हूँ एंटी एजिंग करीम की ज्यादा तर लोग ऐसा मानते हैं कि 35 के बाद ही हमें कि इस उमर से एंटी एजिंग करें का यूज करने से इसकीन के टीसूज को जरूरी प्यूर्टी और बिटमिन्स मिलते हैं जिससे हमारी स्कीन लंबे समय तक ग्लो करती है यंग नजर आती है 25 के बाद ही हमारे आसकों के आसपास का एरिया जो होता है वह सेंसिटिव हो जात करते हैं इसलिए दोस्तों 25 की उमर के बाद ही आपको एंटी एजिंग क्रीम का यूज कर देना चाहिए लेकिन एंटी एजिंग क्रीम अगर आप घर की बनी हॉममेड आयुवेदिक क्रीम का यूज करोगे तो आपको जल्दी वेनेफिट होगा और अच्छा वेनेफिट हो लेकिन उसा पहले आप मेरी चैनल को सक्राइब कर लेजीं और वीडियो को लैक कर दीजिए दोस्तों आपका एक लियक मेरी लिए बहुत जरूरी है तो अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो डूस्त इस रैमेडी को बनाने में अचक्ताव है यहां पर एकμη्य polisherry यूज कचा सा खाली है कि यहाँ पर मैंने ब्लु कॉफी का यूज़ करा आप चाहें तो कोई सेंब कॉफी पॉडर यूज़ कर सकते हैं मैं इसमें मिला रही हो गुलाब जल को इसमें मिक्स कर लूँगी इसके बाद मैं इसमें मिलाँत के चाहिए विटामिन ओल्य अगर आपके पा है और मैं इसे आपस में अच्छे से मिला लूँगी ताकि इसमें एक कोई भी गाटना रहे एक स्मूथ सा पेश्ट बन जा किरीम की तरह जो लगने में बिल्कुल आसानी हो इस अच्छे से मिक्स कर लूँगी जब अच्छे से मिक्स हो रहा है अब इसमें लास्ट इस्टेप पेस्ट बनके जब यह तयार हो जाएगा तो यह लगने के लिए एकदम रेडी हो जाएगा दोस्तों इस क्रीम का यूज कैसे करना है वो तो मैं आपको लाश्ट रूम बताऊंगी लेकिन इस क्रीम में जो चीजें हमने मिक्स करें वो हमारे लिए कितनी वेनेफिट है आपको क्रीम का बेनिफिट जान सको कि क्या होने वाला है उसमें आमने कॉफ। का यूर्ज करह है जैसा की माना जाता हmoi यूव रेडियंस तच्की बड़ती उमर में सबसे बड़ा कारण होते हैं इसकी वज़े से कॉफी एंटिय॑ क्रीम आपके लिए算प्लिए सबस्त हीतल में कर जाती है साथी फोर्टोएजिंग को भी कम करती है इसमें विटामिन ईडिअल यह बहुत अच्छा एंटिओ और इजिंग यह एक एंटियोख्सिडेंट है जो आपके बलॉड इंक्रीरिस करता है और स्कीन को टाइट करता इसमें रोज वाटर है जो आपकी इसकीन को हाइडर होल हैς हमारी स्कीन के को बड़ा के स्किन टोन को रायत करता है जूरीयों को कम करता है इसमें ऐलवराजेल है अर्विक्स लिए टियूष ले क dije जो आपकी स्कीन को थन्हां करता है इसकिन फाई यायन स्रिंकर्स और दागदबों को भी दूर करता है तो दोस्तों आपने तवाभी जान लिए इसके वेनेफिट दोस्तों आप आप यह जान लीजिए आपको इसका यूज कैसे करना है जब आप रात में सोने जाओ तो आपको अपने फेस को पाई अच्छे से वोस कर लेना है क्ली अच्छे से मसाज करने के बाद आपको इसे फेस पे लगे रहने देना है सुबह वोस कर लेना है यह किरिम आपकी फ्रीज के अंदर 20-25 दिन आराम से चल जाएगी आप इसे स्टोर करके फ्रीज में अच्छे से रख सकते हो फिर इसका यूज रोज रात को कर सकते हो तो दो आपको मिलूंगी नेश्ट वीडियो में न्यू टिप्स के साथ जब तक आप अपना ख्यार रखिए बैबैल हाफिज